अर什么 जैसा कि हम सभी जानते हैं टीन किसमे पूश्ण सहनस्तान के दारा विशित की गई हैं जो बहुत प्रचलित है उसमें पूशा वास्मती 110 पूश्ण वास्मती पंदरा सुन होनो और पूश्ण वास्मती 1401 यह तीनों किसमें मिला करके करीब करीब 95 प्रत्षत रख्वा वास्मति का इनी तीन किस्मों के अंदर आता है अब इन तीनों ही किस्मों में दो प्रमुख समस्याएं हैं पहली समस्या है पत्ति का जुलसा रो जिसको हम बैक्टिरियल ब्लाइट या बीलबी के नाम से जानते हैं और एक दूसरी फफूद जनित बिम काफी नुक्सान होता है और एक बहुत बड़ी समस्या है कि इनका नियंतरन करने के लिए जब किसान भाई इस्टेप्रोसाइकलीन जो कि एक एक एंटिब्यार्टिक है उसका प्रियोग करते हैं दो उसमें खर्चा भी होता है तीने जार रोपे प्रतिये करके आस पास जो ह और कई एक बार दवाओं का आवसेश चावल के अंदर रह जाता है, जिसके वज़े से जब चावल हमारा निर्यात होता है, खासकर यूरोपियन यूनियन के देशों में, तो हमारी चावल की खेप वापस कर दी जाती है, और आपको मैं बताना चाहूँगा कि हमारा चावल का निर्यात, यूरोपियन यूनियन में पांच लाख टन था, जो 2017 में और जो घट करके 2019 में करीब ठाई लाख टन हो गया, यह औसेश के चलते, तो यह बहुत बड़ी समस्या थी, इसको ध्यान में रखते हुए, हम लोगों ने तीन नई किसमें विक्सित की हैं, जिसमें पत 509 का शुधार करके एक नई किसमें विक्सित की गई है, इसको हम पूशा बासमती 1847 का नाम दिये हैं, और यह किसमा करीब 125 दिन में पकर तयार हो जाती है, बाकि सभी गुण इसके 509 जैसे हैं, गुर्वत्ता में उसी की जैसी है, पैदावार उसकी 5 कुंटल 509 से प्रतिय कर जादे हैं, और इसके अंदर जोंकारो और जुलसारो दोनों के लिए रोग रोधी चमता विक्सित की गई है, इसी तरह से पूशा बासमती 1121 का शुधार करके, जो हमने किसम बनाई है, वो है पूशा बासमती 1885, यह भी पकर दयार होने में करीब 145 दिन का समय लेती है, जितना समय पूशा बासमती 1121 को लगता है, पकाने के बाद चाऊल की लंबाई, चाऊल का फैलाव उतना ही होता है, जितना 1121 में होता है, और इस किसमे भी जोंकारो और जुलसारो बिलकुल नहीं लगता है, इसके बाद त flirting किसम में हमारी पूशा बासमती 1401, उसका सुध करीब 155 दिन की है बीच से लेकर बीच तक और उतना ही समय करीब लगता है 1401 को पकर तयार होने में और इसकी गुनवत्ता बहुत अच्छी है इसकी दानों में तूर पाया जाता है 1401 में और 1886 में भी दूर आता है मुख रूप से इसी किस्म का चावल जो है European Union के देश में न किसमें बाश्मती के उतपादन में एक नई क्रांती लाने का काम आगया नोरे दिनों में करें बकाने की बिमारी एक प्रमुक बिमारी है जो बाश्मती की तकरीवन सवी किसमों में लगती है चाय और चcific 1601 हो 1120 पंद्रह सो नौ हो सब में में बकाने प्रमुक रूप से आत जो वकाने ग्रसीत पौधे हैं। उनको मूर्ख पौधों की शंगया दी जाती है। क्योंकि जो पौध ब्यक्ति होता है समाज में उस्की पहचान एक अलग से बन जाती है। वो सबसे अलग रहता है तो ये वकाने से ग्रसीत पौधे वो लंबे हो जाएंगे, हलके पीले रंके हो जाएंगे और बाद में चल करके सूख जाते हैं और खेत में आप सलक से जा रहे हैं तो ये पौदे अलग से खेत में आपको दिखेंगे और पूरे खेत को खराब कर देते हैं हम प्रयास यह कर रहे हैं कि जो हमारी पुरानी किस्मिती कुछा बास्मती एक मुच्चल जिसको जानते थे. मुच्चल बहुत दिनों तब किसान भाईयों ने लगाई उसमें बकाने बहुत कम आती है. उसी तरद से कुछ और किसमे हमनों चिन्दित की है जिसमें बकाने नहीं आती है और उन गुरों को अब हमने पूसा बास्मती 1509 में, पूसा बास्मती 1121 में चोदर 101 में अस्थानांतरित किया है लेकिन इसको किसानों तक पहुंचने में थोड़ा सा अभी समय लगेगा तब तक के लिए हमारा अमरोथ किसान भाईयों से रहेगा कि ये बकाने की विमारी जो है वो बीज जनित है और साथ में साथ ये मृदा जनित भी है अगर मिटी से भी हो सकती है, साथ साथ बीज से भी हो सकती है तो बीज का उचार जरूर आप करें, बिना बीज उचारित किये उसकी पौज दिनों लगाएं, ये तो बहुत इंपार्टेंट चीज है जिसका आपको ध्यार रखना है, फ्रैकोडर्मा से भी बीज का उचार कर सकते हैं तो इससे एक प्रभावी नियंतरन होगा और दूसरा ये है कि ये किसान भाई अगर बास्मती और गहर बास्मती दोनों किसमे लगाते हैं तो इस खेत में इस साल बकाने आया है, उसमें किसम को बदल दीजिए, उसमें गहर बास्मती किसम लगा लिजिए और बास्मती वाले को दूसरे खेत में लगा दिए तो इससे भी नियंतरल में मदद मिलेगी काफी अब दूसरी बार एक और जो अनुस अंधान की जो मूख के दिसा है उसमें धान की सीधी बिजाई जैसा कि आप जानते हैं जब रुपाई बिजी से हम धान की खेती करते हैं तो इसमें काफी पानी लगता है एक किलो चावल पैदा करने में तीन हजार लीटर पानी लगता है और अगर हम धान की सीधी बिजाई करें तो धान की सीधी बिजाई में करीब 40% 35% से 40% पानी की बचत होती है लेकिन जब धान की सीधी बिजाई की जाती है तो सबसे बड़ी समस्या खर्पतवार की आती है और उसके नियंतरण के लिए हम कुछ सोध कारे कर रहे हैं जिसमें की कुछ ऐसी नई किसमों का विकास हमने किया है जिनमें की एक विशेश खर्पतवार नासी दवा है जो की हर तरह अगे खर्पतवार को माल देती है लेकिन धान के उपर कोई असर नहीं होता है तो ऐसी किसमें भी आगे आएंगी जो धान की सीधी बिजाई के लिए बहुत उप्यूक्त होगी और ये सोध बहुत जल्दी ही किसानों तक हम लोग कहुंचाएंगे